Hello friends, welcome back to Prabha law classes. आज हम PARTNERSHIP का पार्ट टू करेंगे, जिसमें हम types of partner डिस्कस करेंगे। तो types of partner में सबसे पहले हमारे आते हैं Active Partner. Active Partner कौन होते हैं? ये वो PARTNER होते हैं जो PARTNERSHIP FIRM में डे टू डे के बिजनेस से रिलेटेड जो एक्टिविटीज होती हैं वो परफॉर्म करते हैं, मैनेजमेंट को संभालते हैं, जो भी PARTNERSHIP का बिजनेस होता है। देखिए Dormant Partner, Dormant Partner को हिंदी में निष्क्रिय भागीदार भी कहते हैं। क्या होता है Dormant Partner? अब ये है हमारे कंपनी के पार्टनर्स जो हमारे Active Partner हैं। अब चाहे तो ये जो है इस पर्सन के पास जाएं या फिर ये पर्सन इनके पास आए। अब मैटर है PARTNER बनने का। अब ये कहता है कि मैं आपकी जो PARTNERSHIP FIRM है मैं उसमें PARTNER बनने के लिए तैयार हूँ। अब देखो मेरे पास पैसा है, आपको पैसे की ज़रूरत है पड़ रही है तो आप मुझसे पैसा ले लीजिए, बट मेरे बस का नहीं है जो आप डे टू डे एक्टिविटी होती है PARTNERSHIP में, तो वो मैं नहीं कर पाऊंगा। भाई मैनेजमेंट संभालना मेरे बस की बात नहीं है, मैं पैसे दे सकता हूँ, जो भी प्रॉफिट होगा वो मुझे आप दे देना। अब बताओ आप इसके लिए एग्री करते हो तो कह, ये लोग कहते हैं Active Partner जो होते हैं कि ठीक है कोई नहीं, आप ऐसे Dormant Partner बन जाओ, निष्क्रिय, यानी कि आप जो डे टू डे एक्टिविटी होती है PARTNERSHIP में, जो काम होता है, बिजनेस है, मैनेजमेंट है, संभालना है, तो वो हम सब अपने आप कर लेंगे। आप ठीक है पैसे दे दो, और लेकिन आप हमारे जो PARTNER होंगे वो Dormant Partner यानी कि निष्क्रिय PARTNER कहलाएंगे। नेक्स्ट है हमारा Secret Partner. अब इस Secret Partner को भी इस एग्जाम्पल के थ्रू हम समझते हैं। ये हमारे वही जो एक्टिव पार्टनर्स हैं वो हैं। ये एक पर्सन है, ये कहता है कि मैं PARTNER बनना चाहता हूँ, या फिर ये कहते हैं कि आप PARTNER बन जाइए हमारी जो फर्म है उसमें। अब यहाँ पर ये जो पर्सन है ये कहता है कि ठीक है मैं PARTNER तो बन जाऊंगा, लेकिन एक प्रॉब्लम है कि मेरा जो है हो सकता है मेरी उसकी गुडविल अच्छी ना हो, लोग इस पर विश्वास ना करते हो, जो भी कुछ है कि मैं देखो मैं आपके जो है पैसा भी लगाऊंगा आपकी फर्म में, ठीक है, और आपके फर्म का जो मैनेजमेंट है, डे टू डे एक्टिविटी है, वो मैं वो भी परफॉर्म करूंगा। लायबिलिटी भी मेरी आपकी तरह ही होगी, जैसी आपकी लायबिलिटी होगी फर्म से रिलेटेड वैसी लायबिलिटी मेरी भी होगी, ठीक है, और प्रॉफिट भी आप मुझे दे दिया दोगे ही दोगे, ठीक है, जब मैं कैपिटल लगा रहा हूँ नॉर्मल सी बात है प्रॉफिट मुझे दोगे ही दोगे। तो बट एक चीज है कि मेरा नाम डिस्क्लोज मत करना, किसी को ये मत बताना, यानी कि पब्लिक को ये मत बताना कि जो मैं जो हूँ आपकी जो PARTNERSHIP FIRM है उसमें PARTNER हूँ। तो ये क्या हो गया हमारा Secret Partner. नेक्स्ट है हमारा Nominal Partner. अब इसको भी इस एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। देखिए नॉमिनल यानी कि नेम। अब ये हमारे Active Partner हम हर एग्जाम्पल में रख रहे हैं जिससे कंफ्यूजन ना हो। अब ये हमारे Active Partner हैं। अब ये एक पर्सन है और अब ये कहते हैं कि देखो हमारे पास पैसे भी हैं और पार्टनर्स भी हो गए हैं। अब हो सकता है कि इन्हें लग रहा हो कि यार हमारी गुडविल तो कुछ ऐसी कुछ खास बन नहीं रही है, तो लोग मतलब कहाँ हमारा इतना जो भी हम बिजनेस चला रहे हैं कहाँ चल पाएगा। तो एक काम करते हैं, किसी ऐसे पर्सन को अपना जो पार्टनर बना लेते हैं अपने PARTNERSHIP FIRM में जिसका क्या हो, एक गुडविल अच्छी हो, रेपुटेड पर्सन हो और उसके उसका नाम ही मतलब जो है हम यूज करें। तो ये इस जो है आपके जो Active Partner हैं ये जाते हैं इस पर्सन के पास और कहते हैं कि सर आप जो है हमारे पार्टनर बन जाइए और बस हम कुछ नहीं करेंगे कि जो भी हमारे PARTNERSHIP की पब्लिसिटी होगी, जो बिजनेस है हमारा उसका पब्लिसिटी, बस हम आपका क्या है उसमें आपका नाम यूज़ करेंगे, नाम यूज़ करें या फोटो आपकी छपवा दें कि देखो ये भी हमारे पार्टनर है, तो हो सकता है जो हमारा बिजनेस है उसमें हमें प्रॉफिट हो जाए। तो यहाँ पे ये हो गया आपका Nominal Partner, यानी कि इसका केवल पार्टनर इन नेम, यानी कि इसका सिर्फ नाम ही PARTNERSHIP में यूज किया जाएगा। और ये ये भी कहता है जो Nominal Partner है कि देखो मैं अपना नाम यूज करवा रहा हूँ, लेकिन मुझसे ये मत सोचना कि मैं कोई कैपिटल भी लगाने वाला हूँ आपकी PARTNERSHIP में, मैं कोई कैपिटल आपको नहीं देने वाला, कोई पैसा नहीं देने वाला मैं उसका। और जब मैं पैसा नहीं दे रहा तो मुझे शेयर में प्रॉफिट प्रॉफिट भी नहीं चाहिए, मुझे जो प्रॉफिट होगा उसका शेयर भी मुझे नहीं चाहिए, और ना ही मैं आपके जो बिजनेस है फर्म से रिलेटेड ना मैं उसमें इन्वॉल्व रहूंगा, ठीक है। But his liability too will be unlimited. But जब फर्म का जो है रिजोल्यूशन होगा, डिसॉल्व होगी फर्म, तो वहां पर लाइबिलिटी इसकी भी वही होगी जो अदर पार्टनर्स की होंगी। ये अपनी लाइबिलिटी से ये कह के नहीं बच सकता कि मैं तो सिर्फ अपना नाम ही यूज करवा रहा था, नाम यूज करवा रहे तो पता नहीं कितने लोगों ने कॉन्ट्रैक्ट ट्रांजेक्शन किया होगा फर्म के साथ, तो उसमें वहां पे भी लाइबिलिटी बनती है। तो जो अपना नाम सिर्फ नाम यूज करवाता है किसी PARTNERSHIP FIRM में के बिजनेस में, वो आपका होता है आपका Nominal Partner. नेक्स्ट है हमारा आउटगोइंग PARTNER. आउटगोइंग PARTNER जैसे कि आपको इमेज से शो हो रहा होगा, ये एक ऐसा पार्टनर है जो वॉलेंटरी रिटायरमेंट ले सकता है। वॉलेंटरी रिटायरमेंट यानी कि जब चाहे अपनी मर्जी से जो है फर्म की PARTNERSHIP छोड़ सकता है, यानी कि फर्म से जा सकता है, भाग सकता है। भाग सकने का मतलब मेरा ये है कि वो जो है अपनी PARTNERSHIP छोड़ सकता है। अब यहाँ पे हमने पीछे देखा था कि अगर एक भी पार्टनर अगर गया वहां से तो PARTNERSHIP डिसॉल्व हो जाएगी, मतलब फर्म जो है डिसॉल्व हो जाएगी। लेकिन यहाँ पे क्या है कि जब PARTNERSHIP वो ले रहा है उसने तभी वहां पर क्या कर लिया है, उसमें कॉन्ट्रैक्ट में लिखवा लिया है कि देखो मैं जब जाऊंगा मैं अपनी मर्जी से जा सकता हूँ, ठीक है। तो उसमें जो है उसके जाने का भी जो फर्म है उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपका रिटायरिंग पार्टनर या फिर इसको आउटगोइंग पार्टनर भी कहते हैं।
नेक्स्ट है आपका Limited partner. अब ये Limited partner जो है हमारा, ये बहुत ही इंटेलिजेंट था। अब इसने क्या कहा कि जब ये पार्टनर बन रहा था किसी फर्म में, तो उस इसने क्या कहा कि देखो भाई मैं पार्टनर तो बन जाऊंगा तुम्हारे यहाँ, लेकिन मेरी लायबिलिटी क्या होगी, लिमिटेड होगी। ऐसा नहीं है कि फर्म का अगर तुम्हारा रेजोल्यूशन हो गया, अगर तुम्हारी घाटे में चले गया बिजनेस तुम्हारा, तो फिर बाद में तुम अगर करोड़ों रुपए का तुम्हें लॉस हो रहा है तो मैं वो करोड़ों जो आपकी मनी है उसके हिसाब से मैं आपको पे करूंगा जितनी आपकी लायबिलिटी होगी। देखो मेरी लिमिटेड है, मेरी लिमिटेड है, मेरा जितना पार्ट है, जितना मैं अप्लाई कर रहा हूँ मैं सिर्फ उतने को ही पे करूंगा जब आपकी लायबिलिटीज आएंगी, जब फर्म का रेजोल्यूशन होगा। यानी कि यहाँ पर जितना इसने अपनी कैपिटल जो है लगाई थी फर्म में, वो सिर्फ उसकी लिमिट तक ही क्या होगा, लाइबल होगा। ये है आपका Limited partner. नेक्स्ट है आपका Partner by Estoppel. अब इस एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं। अब एक ये है, एक पर्सन है और ये कह रहा है जी मैं तो फला फर्म में PARTNER हूँ, जबकि ये PARTNER उस किसी भी फर्म में नहीं है। अभी किसी फर्म का नाम लेके कह रहा है कि मैं उस फर्म का PARTNER हूँ और आप जो है ट्रांजैक्शन कर सकते हो उस फर्म के साथ, ठीक है, मतलब कर सकते हो, और जो प्रॉफिट है मैं आपकी हेल्प करा दूंगी, उसमें खुद भी सेल्फ भी कुछ ये बेनिफिट गेन कर लेता है। अब यहाँ पर बाद में अब ये क्या है, ये वाला पर्सन जो है ये क्या कर देता है, ट्रांजैक्शन कर लेता है इसके कहने पर। अब यहाँ पे अगर बाद में इसको जब पता चलता है, ये इसको अगर कुछ लॉस हो जाता है, तो बाद में ये पर्सन ये नहीं कह सकता कि मैं तो PARTNER था ही नहीं, मैं तो ऐसे ही बोल रहा था। जैसे ही आपने ये शो किया कि आप PARTNER हैं उस फर्म में और सामने वाले ने विश्वास करके कोई एक्ट कर दिया, यानी कि ट्रांजैक्शन उसने कर दिया उस फर्म के साथ, तो वहां पर आपको एस्टोपल के थ्रू रोक दिया जाएगा, यानी कि आप मान लिए जाएंगे Partner by Estoppel, यानी कि विबंध के द्वारा आप भागीदार, यानी कि आपका इस पर्सन का क्या हो गया है, आपका रिलेशनशिप हो गया है एस्टोपल का, विबंध का। अब आपको जो लॉ, अब जो आपके थ्रू जो आपने कहा है उसके द्वारा जब इसने ट्रांजैक्शन कोई कर दिया, कोई एक्ट कर दिया है, तो अब आप लाइबल हो और आप हो PARTNER. और ऐसा नहीं है कि अगर आप PARTNER इस एस्टोपल के द्वारा PARTNER बन गया है तो ये परमानेंट उस जो फर्म है उस फर्म का PARTNER बन ही जाएगा, ऐसा नहीं है। ये सिर्फ इस पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन के लिए ही PARTNER माना जाएगा और जो भी लायबिलिटीज इसकी बनती हैं वो सारी इसको क्या करेगा, पे करेगा।
नेक्स्ट है हमारा सब PARTNER. अब सब PARTNER क्या होता है? ये एक पर्सन है, ये कह ये जाता है अपने फ्रेंड के पास और इससे कहता है कि भाई मुझे थोड़े पैसे चाहिए, मुझे थोड़े पैसे दे दे, मुझे एक PARTNERSHIP FIRM में PARTNERSHIP लेनी है इन्वेस्ट करके। तो ये कहता है यार मैं बेवकूफ़ थोड़े ना हूँ जो मैं तुझे पैसे दे दूँ, ठीक है मैं तुझे पैसे दूँगा, तू PARTNERSHIP ले ले, लेकिन मुझे भी तो कोई फायदा हो, मैं मेरा क्या बेनिफिट है। तो ये कहता है कि ठीक है मैं तुझे थर्टी परसेंट जो भी प्रॉफिट मुझे हुआ करेगा मैं तेरे साथ शेयर कर लूंगा। अब यहाँ पर इन दोनों की रिलेशनशिप हो गई है, मतलब रिलेशनशिप यानी कि इनका एग्रीमेंट हो गया है। अब यहाँ पर ये कहलाएगा आपका सब PARTNER, ठीक है, किसका? इसका सब PARTNER, इस पर्सन का सब PARTNER कहलाएगा। अगर ये पेमेंट इसको नहीं करता है, जो भी प्रॉफिट है वो इससे शेयर नहीं करता है, तो ये जो पर्सन है ये इसके प्रति सूट फाइल कर सकता है रिकवरी के लिए जो भी मनी है, ना कि फर्म के अगेंस्ट कर सकता है। इसका फर्म के साथ डायरेक्टली कोई रिलेशन नहीं होता है। इसका किससे बना है रिलेशन? सिर्फ इस पर्सन से जिसने उसे पैसे दिए थे और एग्रीमेंट किया था कि मैं जो भी प्रॉफिट होगा वो शेयर करूंगा। तो यहाँ पे ये पर्सन क्या हो गया आपका सब PARTNER. तो ये थे हमारे types of partner. Next video में मिलेंगे PARTNERSHIP की। Thanks for watching, please like, share and subscribe.